हेलो स्टूडेंट्स, class 9th की साइंस में हम देख रहे हैं फिजिक्स और आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर 9 जो है आपका forces and laws of motion. तो laws of motion पढ़ने से पहले हमें ये पता होना चाहिए कि force होती क्या है। So force is a push और पुल, मतलब force क्या है, एक धक्का है या फिर एक पुल करना है, यानी किसी चीज़ को खींचना होता है। जैसे कि अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं कि एक ये बॉक्स है, ठीक है, तो हो सकता है कि कोई इंसान इसके ऊपर यहाँ से धक्का लगा रहा है, तो ये धक्का लगाना, इसको धकेलना, ये क्या होता है, पुश होता है। तो इंसान इसको पुश करने के लिए कुछ force लगाएगा, कुछ ताकत लगाएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर कोई एक इंसान यहाँ पे है और वो इसको अपनी तरफ खींच रहा है, किसी रस्सी से खींच रहा है या किसी तरह उसको पकड़ के खींच रहा है, तो वो कहलाता है पुल। तो force क्या है, या तो किसी चीज़ को पुश करना या किसी चीज़ को पुल करना, ठीक है। एक सिंपल सी इसकी ये कि डेफिनेशन होती है। तो अगर इसकी हम प्रॉपर डेफिनेशन लिखें तो क्या है, a force is an influence which tends to set a stationary object in motion और स्टॉप ए मूविंग बॉडी। मतलब कि अगर देखो कोई एक चीज़ मूव कर रही है, जैसे कि बॉल है, ये मूव कर रही है, तो अगर मैं इसको यहाँ पे रोक देता हूँ force लगा के, तो क्या होगा, एक मूविंग बॉल स्टेशनरी हो गई। या फिर एक अगर स्टेशनरी बॉल है यहाँ पे और इस पर मैं कोई एक force लगाता हूँ तो वो बॉल मूव करनी शुरू कर देती है, तो भी एक ये वो force हो गई। जैसे कि अगर आप देखो, ये एक हमारे पास पेन की कैप है, अभी स्टेशनरी है, मैं इसको पुश कर रहा हूँ तो ये मूव करी, तो ये एक force हो गई। अगर ये मूव कर रही थी और मैंने इसको यहाँ पे हाथ से रोक दिया किसी तरह से, तो ये क्या हो गया, मैंने एक मूविंग बॉडी को स्टेशनरी पे ले आया, ठीक है। सो ये force है, ये force की एक प्रॉपर डेफिनेशन है। Then the direction in which a body is pushed और pulled is called the direction of force. जैसे कि अगर यही चीज़ थी यहाँ पे, ये बॉक्स है, अगर इसको यहाँ पे पुश किया जा रहा है तो डायरेक्शन of force क्या हो गई इस केस में, जिधर की तरफ आप पुश कर रहे हो, तो डायरेक्शन of force ऐसे हो गई। अगर इसको अपनी तरफ पुल किया जा रहा है तो डायरेक्शन of force इधर की तरफ हो जाएगी। So the direction in which a body is pushed और pulled is called direction of force, ठीक है। सो बेसिकली हमने force के बारे में क्या देखा, force क्या है, force एक पुश है या फिर एक पुल है जो किसी बॉडी के ऊपर हम अप्लाई करते हैं।
force से हम किसी स्टेशनरी बॉडी को मूव करा सकते हैं या किसी मूविंग बॉडी को हम स्टेशनरी बना सकते हैं, उसको रोक सकते हैं। और डायरेक्शन जिसके उप-, जिस डायरेक्शन में आपने force लगाया, पुश लगाया, पुल लगाया, वो क्या कहलाता है? डायरेक्शन ऑफ force. ठीक है, so this is the basic introduction and definition of force. अब देखते हैं इफेक्ट ऑफ force क्या होता है। इसमें क्वेश्चन भी बन सकता है, what, what are the various effects of force. ठीक है, सो आप इसको एज ए क्वेश्चन भी ले सकते हो। अब जैसे कि हमने देखा कि force एक स्टेशनरी बॉडी को मूव करा सकती है। जैसे कि अगर एक बॉल थी, स्टेशनरी है अभी, स्टेशनरी का मतलब होता है मूव नहीं कर रही है, और इसके ऊपर मैंने यहाँ से force लगाई, सो एक force मैंने यहाँ पे लगाई, एक पुश लगाया, तो ये बॉल क्या करेगी अब, इट विल स्टार्ट मूविंग, और सपोज वो यहाँ पे आ जाएगी। ठीक है, so a force can move a stationary body. ऐसे ही इसका opposite, stop a moving body. Suppose ये बॉल यहाँ से चलनी शुरू हुई, यहाँ पे आई और यहाँ पे आपने इसको रोक दिया, कुछ force लगा के आपने इस बॉल को यहाँ पे रोक दिया, तो स्टेशनरी से वो क्या आ गई, हाँ सॉरी मूविंग थी, मूविंग से वो वापस स्टेशनरी हो गई, यानी रुक गई। Then change the speed of a body. अब देखो बॉडी की स्पीड भी हम चेंज कर सकते हैं। जैसे कि एक अगर कोई बॉल 10 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ट्रेवल कर रही थी, यहाँ तक आई, यहाँ पे मैंने उसके ऊपर कुछ force लगा दी और वो force इतनी नहीं थी कि इस बॉल को रोक सके, उसने इस बॉल की स्पीड को अब कर दिया 5 किलोमीटर पर आवर। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि एक हम मूविंग बॉडी की स्पीड को कम भी कर सकते हैं और आप बढ़ा भी सकते हो। अगर force मैं यहाँ पे लगाता तो हो सकता है कि इसकी स्पीड अब हो जाती 15 किलोमीटर पर आवर। ठीक है, सो हम किसी भी मूविंग बॉडी की स्पीड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं by the application of force. उसके बाद एक मूविंग बॉडी की डायरेक्शन को चेंज करना। अब देखो डायरेक्शन कैसे चेंज होती है। सपोज एक बॉल यहाँ से इस डायरेक्शन में मूव कर रही थी, मैंने force लगाई उसके ऊपर कुछ इस तरह, इस डायरेक्शन में मैंने force लगाई, तो क्या होगा, बॉल जो यहाँ पे थी force लगने के बाद हो सकता है बॉल की डायरेक्शन ये हो जाए। So this is the change in direction of the ball due to the application of this force. Then change the shape and size of a body. For example हमारे पास ये बैलून है एक, ठीक है, बैलून है, यहाँ से मैंने एक force लगाई, यहाँ से मैंने एक force लगाई, तो क्या होगा, इस बैलून की शेप चेंज हो जाएगी। अब इस बैलून की शेप कुछ इस तरह से हो जाएगी।
ठीक है, so force can also use to change the shape and size of a body. So basic basic हमने डेफिनेशन देखी है, इफेक्ट्स ऑफ force देख लिए। Now we will move forward with the concept of balanced and unbalanced forces. So सबसे पहले हम देखेंगे बैलेंस्ड फोर्सेस क्या होती हैं। सो बैलेंस्ड फोर्सेस का जो डेफिनेशन है वो क्या कहता है, if the resultant of all the forces acting on a body is zero then the forces are called balanced forces. जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं इसका। एक हमारे पास अगर कोई भी बॉक्स स्टेशनरी पड़ा है, स्टेशनरी बॉक्स है हमारे पास, जैसे let us suppose this is a stationary box which is not moving. ठीक है, ये कंसेप्ट है कि एक स्टेशनरी बॉक्स है जो मूव नहीं कर रहा है। अब स्टेशनरी बॉक्स के ऊपर मैं अगर यहाँ से कोई पुश कर रहा हूँ, कोई force लगा रहा हूँ पुश का, यानी मैं इस बॉक्स को हिलाने की कोशिश कर रहा हूँ, बट ये बॉक्स इतना भारी है कि ये मूव नहीं करेगा। तो देखो इस केस में क्या होगा, इस पुश के अपोजिट एक force ऑफ फ्रिक्शन लगेगा जो कि इस बॉक्स को मूव करने से रोक रहा है। ठीक है, अब ये जो force ऑफ फ्रिक्शन है वो किसके बराबर है, वो इसके बराबर है force ऑफ पुश के। तो आप यहाँ पर लिख सकते हो that force of friction is equals to force of push. तो इन दोनों फोर्सेस का, इन दोनों फोर्सेस का जो रिजल्टेंट आएगा, अगर दोनों बराबर है तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट आया वो कितना आया, ज़ीरो। ठीक है ना। सो रिजल्टेंट कितना आ गया, ज़ीरो, क्योंकि दोनों फोर्सेस बराबर हैं। ऐसे ही एक force लग रही होगी इस बॉक्स से टुवर्ड्स द ग्राउंड, और इसको हम बोलते हैं force ऑफ ग्रेविटी। जितना इस बॉक्स का वेट है उसके अकॉर्डिंग एक force ऑफ ग्रेविटी लग रही होगी नीचे। अब इसी का ही एक रिएक्शन होता है, उसको हम बोलते हैं force ऑफ रिएक्शन, और ये भी दोनों बराबर होते हैं। ठीक है, यानी force of gravity is equals to force of reaction. So again अगर हम देखते हैं दोनों बराबर हैं तो जो रिजल्टेंट आएगा वो कितना आएगा, ज़ीरो। सो ओवरऑल जब आप देखते हो बैलेंस्ड फोर्सेस के केस में ओवरऑल जो होता है जो नेट रिजल्ट होता है सारी फोर्सेस का वो कितना है, ज़ीरो, क्योंकि आपकी जो बॉडी है, जो बॉक्स है वो स्टेशनरी है, वो मूव नहीं कर रहा है। अब इसी का अगर हम अपोजिट लेते हैं जो कि है अनबैलेंस्ड फोर्सेस। अनबैलेंस्ड फोर्सेस के अंदर क्या किया गया है कि if the resultant of all the forces acting on a body is not zero then the forces are called unbalanced forces. अब रिजल्टेंट जो है वो ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है। So let us say, let us take an example. और एग्जाम्पल में अब हम ले रहे हैं एक कार को ले लेते हैं, ठीक है, एक कार को ले लेते हैं जो मूव कर रही है। So a car which is moving, ठीक है। सो अब देखो इस पे कौन-कौन सी फोर्सेस लग रही होंगी। एक force तो टुवर्ड्स ग्राउंड ही लग रही होगी, force of gravity. सो इसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है कि force ऑफ ग्रेविटी या अपने वेट के अकॉर्डिंग जितनी भी force है वो हर बॉडी लगाती है। अब इसी का जो रिजल्टेंट होगा वो अपर साइड में लग रहा होगा force ऑफ रिएक्शन, और ये दोनों इक्वल होते हैं। तो इसमें कुछ हमें नहीं देखना कि इन दोनों में क्या डिफरेंस आएगा, they are equal, ठीक है। Then let us से एक पुश हो रहा है इस कार को मूव करने के लिए यहाँ से, force ऑफ पुश। अब अगर हम कह रहे हैं कि ये जो कार है ये मूविंग कार है, सो that means जो force ऑफ पुश है वो जो force ऑफ फ्रिक्शन है जो इस बॉडी को मूव करने से रोक रहा है उससे ज़्यादा है, तभी तो बॉडी आपकी मूव कर रही है, ठीक है ना। So in this case we can say that the force of push is greater than force of friction, क्योंकि तभी आपकी कार मूव कर पा रही है। अगर दोनों बराबर होते या फ्रिक्शन की force ज़्यादा होती तो आप कितना भी जोर लगा लो बॉडी मूव नहीं करती। तो जब आप कहते हो कि force of push is greater than force of friction, so that simply means that resultant is not zero. Net result zero नहीं होगा, और यही आपका अनबैलेंस्ड फोर्सेस का कंसेप्ट है, ठीक है। सो बैलेंस्ड फोर्सेस के केस में आप इस एग्जांपल से बता सकते हो, अनबैलेंस्ड फोर्सेस के केस में आप एक मूविंग बॉडी की एग्जांपल से समझा सकते हो। अब न्यूटन ने फर्स्ट लॉ में क्या कहा था, a body at rest will remain at rest and a body in motion will continue in motion in a straight line with uniform speed unless it is compelled by an external force to change its state of rest or of uniform motion.
तो इसका मतलब क्या है कि एक अगर बॉडी कोई रेस्ट पे है तो वो रेस्ट पे रहेगी, अगर कोई बॉडी मूव कर रही है तो वो मूव करती रहेगी यूनिफॉर्म स्पीड से, कब तक? जब तक उसके ऊपर कोई एक एक्सटर्नल force अप्लाई ना किया जाए। और जो एक्सटर्नल force आप अप्लाई करोगे वो या तो उसकी स्टेट को चेंज करेगा, जैसे कि अगर स्टेशनरी है तो उसको मूव कर देगा, अगर मूविंग है तो उसको स्टेशनरी कर देगा, या फिर जो उसकी स्पीड को चेंज करेगा। ठीक है। सो सिंपल सा अगर हम एक एग्जांपल लेते हैं इसमें, जैसे कि ये एक बॉडी है और ये बॉडी अभी रेस्ट पे है। अब ये बॉडी कब तक रेस्ट पे रहेगी? जब तक हम एक एक्सटर्नल force इसके ऊपर नहीं लगाएंगे। सपोज मैंने यहाँ पे force लगाई तो ये क्या हुआ, इस बॉडी ने मूव करना शुरू कर दिया। ठीक है। सो इसका मतलब क्या हुआ कि बॉडी ने अपनी स्टेट ऑफ रेस्ट को चेंज कर दिया। पहले स्टेशनरी थी यहाँ पे और यहाँ पे वो मूव करनी शुरू हो गई। ठीक है। ऐसी सपोज करो कि जो बॉडी है वो मूव कर रही थी, मूव करते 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 यहाँ पे कहीं पहुँची और यहाँ पे मैंने force को लगा के इसको रोक दिया। तो यानी मूविंग बॉडी को हम कहाँ पे लिया है, स्टेशनरी पोजीशन के ऊपर। तो ये फर्स्ट लॉ of motion कहता है। इसमें वो ये भी कहता है कि जो आपकी बॉडी है उसकी स्पीड को भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं by the application of external force. तो बहुत इंपॉर्टेंट इसकी डेफिनेशन है, आपको याद होनी चाहिए इसकी एक definition. Then we come to the concept of inertia. Inertia क्या कहता है? It is a property of body due to which it resist a change in its state of rest और ऑफ यूनिफॉर्म मोशन। मतलब किसी भी बॉडी की वो प्रॉपर्टी जो अपनी स्टेट को चेंज करने के लिए रेजिस्ट करती है, उसको अपोज करती है, वो कहलाता है इनर्शिया। बेसिकली इनर्शिया क्या होता है, ये मास होता है किसी भी बॉडी का, कितना भार है, कितना मास है उसका। So mass is the measure of inertia of the body. तो सिंपल सी बात है, जिसका जितना ज़्यादा मास उसका उतना ज़्यादा इनर्शिया। सो हम सिंपल लिख सकते हैं, heavier objects have more inertia than lighter objects. So heavier objects have more inertia than lighter objects. ठीक है, तो इसलिए अगर आप कंपेयर करो, सपोज हमारे पास एक ये बॉल है और हमारे पास एक ये बॉल है। अब इन दोनों बॉलों में से सब ज़्यादा इनर्शिया किसका होगा? ज़्यादा इनर्शिया इस वाली बॉल का होगा। तो कौन सी बॉल के अंदर ज़्यादा force लगानी पड़ेगी आपको उसकी स्टेट ऑफ रेस्ट को या स्टेट of motion को चेंज करने के लिए इसके अंदर। So the application of force should be greater for this than compare to this, क्योंकि इसका इनर्शिया ज़्यादा है कंपेयर टू दिस। ठीक है, so this is inertia and force is a vector quantity, क्योंकि force के अंदर मैग्नीट्यूड के साथ साथ डायरेक्शन भी इन्वॉल्व होती है। ठीक है, so this is the Newton's first law of motion. Simple है कि बॉडी आपकी रेस्ट पे रहेगी या बॉडी आपकी मोशन में रहेगी, कब तक? जब तक आप उसके ऊपर एक एक्सटर्नल force को अप्लाई नहीं करते। सो सिंपल सा कंसेप्ट है ये। अगला कंसेप्ट है इसमें momentum. Momentum is defined as the product of its mass and velocity. मतलब अगर किसी के मास और वेलोसिटी को हम मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हमें क्या मिलता है? मोमेंटम। सो सिंपल से इसका फॉर्मूला क्या है? M into we. Momentum को हम पी से डिनोट करते हैं। It is a vector quantity और इसकी एसआई यूनिट क्या होती है? केजी मीटर पर सेकेंड। मास की केजी हो गई और इस वेलोसिटी की मीटर पर सेकेंड। ठीक है, so this is the momentum. अब इसके ऊपर हम कुछ क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। दो क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, काफ़ी सिंपल से क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं। So the question is, what is the momentum of a man of mass 75 kg when he walks with a uniform velocity of 2 meter per second? तो यहाँ पे आपको जो मास है वो कितना गिवन है? 75 kg। वेलोसिटी है वो कितनी गिवन है? 2 मीटर पर सेकेंड। और हमें पता है मोमेंटम क्या होता है? M into V. So which is equals to 75 into 2 और 150 kg metre पर सेकेंड। अब जब भी आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हो ना, तो आपको ये ध्यान रखना है कि जो आप आंसर लिख रहे हो उसमें एंड में जो एसआई यूनिट है वो करेक्ट हो। तो इस वाले क्वेश्चन का सिंपल सा आंसर है 150 केजी मीटर पर सेकेंड। ठीक है, then let us see the second question. Second question में है a body of mass 25 KG। अब इसका मास हमें गिवन है 25 kg, has a momentum of 125 kg per metre, uh, kg metre per second. Momentum given है, मास गिवन है, हमें क्या फाइंड आउट करना है? Velocity. So P is equals to M V, पता है पी कितना गिवन है? 125, एम कितना गिवन है? 25, वी हमें निकालना है। सो वी कितना हो गया? 125 divided by 25 which is equals to 5 metre पर सेकेंड। ठीक है, सो इसका आंसर आ गया 5 मीटर पर सेकेंड।
सो, अब देखते हैं न्यूटन्स का सेकेंड लॉ of motion. अब देखो सेकेंड लॉ of motion काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन को ड्राइव करने में हेल्प मिलती है। So according, according to the second law of motion, the rate of change of momentum of a body is directly proportional to the applied force and it takes place in the direction of the force. So basically इस लॉ of motion से हमें क्या पता लग रहा है कि जो force है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किसके, rate of change of momentum. So F is, which is the force, F is directly proportional to the change in momentum divided by time taken. क्योंकि rate of change of momentum क्या होगा, change in momentum divided by time taken. ठीक है, अब देखो मोमेंटम क्या होता है। मोमेंटम हमने देखा था क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। तो अगर मैं कहता हूँ कि मेरी जो इनिशियल वेलोसिटी है, मेरी इनिशियल वेलोसिटी है u और फाइनल वेलोसिटी है v। ठीक है, इनिशियल u है, फाइनल v है, तो हम क्या कह सकते हैं, F is directly proportional to change in momentum क्या होगा, final momentum minus initial momentum, that is M V minus M U divided by time taken, जो हम ले रहे हैं टी के बराबर। Again F is direct proportional to M को कॉमन ले लेते हैं, V minus U over T. अब देखो इक्वेशन ऑफ फर्स्ट मोशन, जो हमने चैप्टर नंबर 8 देखा था उसमें क्या था, equation of first motion v is equals to U plus A T और a is equals to v minus U divided by T. ठीक है ना, इक्वेशन ऑफ फर्स्ट मोशन से या फिर फर्स्ट इक्वेशन of motion से। So F is directly proportional to M into A और we can say that F is equals to mass into acceleration. और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इक्वेशन है, इसका यूज़ आगे भी आप देखोगे। और जो एसआई यूनिट होती है force की वो होती है न्यूटन। ठीक है, सो जो एसआई यूनिट है वो कितनी है, न्यूटन, जिसको हम एन से डिनोट करते हैं। सो इज दिस क्लियर कि जो force है वो कितनी होती है, mass into acceleration. So this is the second law of motion, Newton's का सेकेंड लॉ। अब हम एनसीईआरटी के कुछ सॉल्व एग्जांपल्स करेंगे। सबसे पहले हम देख रहे हैं एग्जांपल 9.1। क्वेश्चन क्या गिवन है, a constant force acts on a object of mass 5 KG. ये आपके बुक के पेज नंबर 120 पे गिवन है एनसीईआरटी के बुक के।
So a constant force acts on a object of mass 5 kg. So m हमें गिवन है 5 kg for a duration of 2 seconds. Time हमें गिवन है 2 second. It increases the object's velocity from 3 meter per second to 7 meter per second. यानी इनिशियली थी उसकी 3 मीटर पर सेकेंड और फाइनल हो गई कितनी, 7 मीटर पर सेकेंड। तो हमें निकालना है कि हमें कितनी force लगी। तो देखो force आप सीधा यहाँ से निकाल सकते हो। Force is equals to M into V minus U over T, which is equals to M is 5 K G, V is 7, U is 3 divided by 2. So कितना आएगा ये, 5 into four upon two, that is 10 newton. ठीक है, सो द force applied जो आई वो आई कितनी, 10 न्यूटन। काफ़ी सिंपल है ये। अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं, आगे क्या कह रहे हैं। Now if the force was applied for a duration of 5 second, अगर यही force हम 5 सेकेंड के लिए अप्लाई करते तो अब वो कह रहा है कि फाइनल वेलोसिटी कितनी होती। देखो अब सेकंड पार्ट के लिए हमें force पता है कितनी है, 10 न्यूटन, मास तो सेम ही है 5 के जी, इनिशियल वेलोसिटी कितनी है 3 मीटर पर सेकेंड, और अब टाइम ड्यूरेशन कितनी हो गई 5 सेकेंड। सो अब हमें इसमें निकालना है हमारा फाइनल वेलोसिटी या फिर वी कितना आएगा। सो देखो एफ इज इक्वल्स टू यही वाला फॉर्मूला ले लेते हैं, v minus U over T. F कितना है 10 is equals to 5, v हमें निकालना है, यू हमें पता है। ठीक है, सो इसको इससे कैंसिल करेंगे तो 2, या इसको इससे कैंसिल कर दो सीधा। So v is equals to कितना आएगा, 10 plus 3 that is 13 metre per second. So second part का आंसर है 13 metre per second. Clear? So question काफ़ी सिंपल है, इसमें बस आपको फॉर्मूलेस पता होने चाहिए और उन फार्मूलाज को हम कैसे अप्लाई कर, कर रहे हैं, कैसे करना चाहिए, वो आपको आइडिया होना चाहिए। So this is the example 9.1। अब हम देखते हैं एग्जाम्पल 9.2। सो एग्जाम्पल 9.2 क्वेश्चन क्या है, which would require a greater force accelerating a 2 K G mass at 5 metre per second square और a 4 K G mass at 2 metre per second square. So simple हमें दोनों केसेस में force निकालनी है और देखनी है कि कौन सी force ज़्यादा आती है। So considering mass of 2 K G, let us say ये है force 1, तो ये कितनी होगी M one into A one, और एम वन कितना गिवन है 2, ए वन कितना गिवन है 5, so it will come out to be 10 newton. Now consider mass of 4 K G, और इसको हम बोल देते हैं ये force एफ टू है, तो ये कितनी होगी M two into A two, M two कितना है फोर के जी, ए टू कितना है two, so it will come out to be eight newton. So clearly हमें दिख रहा है कि F one is greater than F two. So a two K G mass at five metre per second square will require a greater force. ठीक है, सो सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल आपको मल्टीप्लाई करके दोनों में केसेस में force को फाइंड आउट करना है। चलो अब देखते हैं example 9.3। So the question is a motor car is moving with a velocity of 108 kilometre per hour and it takes 4 second to stop after the brakes are applied. यानी अगर इनिशियल इसकी इतनी थी तो फाइनल कितनी हो गई, ज़ीरो, क्योंकि वो रुक गई। अब देखो इसमें किलोमीटर पर आवर में गिवन है तो हम डायरेक्टली इसको पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे। तो मीटर पर सेकंड में आपका आंसर इसमें आएगा 30 मीटर पर सेकंड। अब देखो इसको करते कैसे कन्वर्ट, सिंपल 108 को आपको मल्टीप्लाई करना है फाइव बाई एटीन से, so it will be six, six into five thirty, thirty metre per second. ठीक है, now the calculate the force exerted by the brakes on the motor car if its mass along with the passenger is 1000 K G. So mass हमें गिवन है 1000 के जी, force हमें निकालनी है। force क्या होती है, M into V minus U over T. So mass is 1000, now V is, V is 0, U is 30 and the time is 4। तो ये कितना आ गया, it will come out to be, इसको इससे कैंसिल कर लेते हैं, सो आ गया ये 250, 250 into 30, that will be 7500 newton in negative. अभी जो नेगेटिव डायरेक्शन है सिंपल हमें ये शो कर रहा है कि जो force हमने अप्लाई की उसने रिटार्डेशन कॉज किया है। ठीक है, so this negative signal is simply showing that force results in retardation, क्योंकि देखो कितने पे चल रही थी 30 पे और कितने पे आ गई 0 पे, तो रिटार्डेशन हुआ है, सो इसलिए इसमें नेगेटिव साइन है। But the answer is this 7500 newtons. ठीक है, सो सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ हमें जो जो चीज़ें गिवन है वो लिखनी है और सीधा फॉर्मूले के अंदर अप्लाई करनी है। So this is example 9.3।
चलो अब देखते हैं एग्जाम्पल 9.4। क्वेश्चन कह रहा है force of 5 newton gives a mass M one and acceleration of 10 metre per second square. यानी कि अगर मैं कहता हूँ force is equals to mass into acceleration, तो 5 न्यूटन force को अप्लाई करने से एक मास जो एम वन था उसमें कितनी एक्सेलरेशन आई, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की। यानी एम वन कितना है आपका, सिंपल फाइव बाई टेन, ठीक है। Then a force of 5 newton gives a mass M two and acceleration of 20 metre per second square. यानी 5 न्यूटन की ही force एक एम टू मास को 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन देती है। यानी एम टू कितना हो गया, फाइव बाई ट्वेंटी। अब क्वेश्चन है what acceleration would it give if both the masses were tied together. So when both the masses were tied together, जब दोनों मासेस को आप मिला दोगे तो कितनी एक्सेलरेशन प्रोवाइड होगी। तो सिंपल सा है, इसमें कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सो टोटल मास कितना हो गया, M one plus M two which is equals to five by ten plus five by twenty. और इसमें अगर मैं 20 को एलसीएम ले लेता हूँ तो कितना आएगा ये, ten plus fifteen, ten plus five, fifteen by twenty, ठीक है। सो force तो हमें पता ही है 5 न्यूटन है। So 5 is equals to fifteen by twenty into A. A हमें फाइंड आउट करना है, ए ही तो निकालना है। तो ए कितना आ जाएगा, इसको कर दो 3, so A will be twenty by three, A will be twenty by three और six point six seven metre per second square. So this is the answer of question और एग्जाम्पल 9.4, ठीक है। So this is the example, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है ये भी। सो एग्जाम्पल 9.5 ये कहता है the velocity time graph of a ball of mass 20 K G moving along a straight line on a long table is given below. ये आपको एक ग्राफ गिवन है, किसका, एक बॉडी का जिसका मास 20 ग्राम है। सो देखो सिंपल सा पहले ही कर लेते हैं कन्वर्ट, 20 ग्राम को कन्वर्ट करना है मुझे केजी में, क्योंकि जब हम force निकालते हैं तो मास केजी में होता है। तो कितना आ जाएगा, 20 डिवाइड बाई 1000, ठीक है। So it will be what, 0.02 K G, ठीक है। Then how much force does the table exert on the ball to bring it to rest. ये हमें वेलोसिटी यहाँ पे सेंटीमीटर पर सेकेंड में गिवन है और यहाँ पे टाइम गिवन है। तो देखो force कितनी होती है, force होती है mass into V minus U over T, ठीक है। अब वी माइनस यू निकाल लेते हैं पहले, चलो कितना आएगा, V तो ज़ीरो है, ज़ीरो पे आ गई ना, यहाँ से चलते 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 तो ज़ीरो पे आ गई। So zero minus twenty, so that will be minus twenty centimetre per second. अब सेंटीमीटर पर सेकेंड को मीटर पर सेकेंड में हमें कन्वर्ट करना है, या फिर आ, ठीक है, इसको हमें करना पड़ेगा मीटर पर सेकेंड के अंदर। सो सिंपल इसको क्या करेंगे हम, divided by hundred. So V minus U will be minus zero point two metre per second, minus इसलिए क्योंकि रिटार्डेशन हो रही है। सो देखो force कितनी हो गई है, अब मास है हमारा zero point zero two, V minus U कितना है minus zero point two, divided by T कितना है, ये देखो ज़ीरो से लेके कितने टाइम पे आया, टेन सेकेंड, सो टेन। तो ये कितना हो गया, this is minus zero point zero zero four newtons. ठीक है, so this is the answer of this example. अब देखते हैं Newton's third law of motion. Newton's third law of motion says to every action there is equal and opposite reaction. मतलब आप कोई भी force लगाते हो तो उसका उतना ही एक force लगती है बट अपोजिट डायरेक्शन में, जिसको हम बोलते हैं रिएक्शन। जैसे कि अगर मैं आपको एक सिंपल सा एग्जांपल दूं, एक बैलून है अगर, so there is a balloon, और आप अगर इस बैलून का जो ओपनिंग है, अगर इसको आप ओपन कर दोगे, इसके मुंह को ओपन कर दोगे तो क्या होगा, हवा इधर की तरफ जाएगी, यानी force जो लग रही है वो इस डायरेक्शन में लग रही है। तो आप कभी करके देखना, अगर आप ऐसे करते हो तो बैलून जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव करता है, तो वो रिएक्शन है। ठीक है, ऐसे ही एक बहुत ही क्लासिक केस होता है जो कहते हैं कि हम कैसे चलते हैं, how do we walk. So एक जो इंसान है जब वो वॉक करता है तो वो क्या करता है, वो force लगाता है ग्राउंड के ऊपर। ठीक है, so the action which is the force which is applied, which is the force which is applied is in the backward direction. आप अपने पैर से क्या करते हो, पीछे की तरफ force लगाते हो। So this is the action, backward direction. तो ग्राउंड क्या करता है, इक्वल और अपोजिट डायरेक्शन के अंदर force लगाता है, तो आप इसके अंदर आगे की तरफ मूव करते हो, तो ये हो गया रिएक्शन। ठीक है, ऐसे एक और केस होता है जिसको हम बोलते हैं रिकॉइलिंग ऑफ the gun.
कि जब भी अगर एक गन को चलाया जाता है तो गन पीछे की तरफ धक्का देती है, बोलते हैं। तो वो यही है कि देखो जो अगर ये गन है, suppose let us say this is a gun, so जो बुलेट है वो कहाँ पे जाएगी? बुलेट जाती है इस डायरेक्शन में, यानी एक्शन लग रहा है इस डायरेक्शन में, तो इक्वल एंड अपोजिट एक force लगेगी अपोजिट डायरेक्शन में, जिसकी वजह से ये गन जो है वो रिकॉइल करती है, पीछे की तरफ आती है। ठीक है, इसी सारे कंसेप्ट्स के कारण हम कहते हैं to every action there is equal and opposite reaction. So इसके बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, और भी एग्जाम्पल्स हैं। जैसे एक होता है रॉकेट का, आप सबने देखा होगा दिवाली के अंदर रॉकेट चलाया जाता है। तो let us say this is the rocket. अब रॉकेट में क्या होता है, force इधर की तरफ निकलती है, नीचे की तरफ पूरा उसकी गैसेस निकलती हैं, सो नीचे की तरफ एक्शन लगता है और उसी के रिएक्शन के कारण ये जो रॉकेट है वो ऊपर की तरफ जाता है। और यही सेम कंसेप्ट काम करता है आपका रॉकेट्स के अंदर जो स्पेस में भेजे जाते हैं। ठीक है, सो अगर एक जनरल डायग्राम हम बनाएं इस कंसेप्ट का तो वो कुछ इस तरह से होता है। Let us से मेरे पास ये एक बॉक्स है। अब इस जो बॉक्स है ये ग्राउंड के ऊपर कोई force लगा रहा होगा जिसको हम बोलेंगे एक्शन, और जनरली ये होता है जितना इसका वेट है एम जी, उतनी force ये ग्राउंड के ऊपर लगा रहा होगा। अब इतना ही force अपोजिट डायरेक्शन में लग रहा होगा इसके रिएक्शन में। ठीक है, so this is the concept of Newton's third law of motion, जो कहता है to every action there is equal and opposite reaction. और ये इसकी कुछ एप्लीकेशन है जो मैंने आपको यहाँ पे बता दी हैं। ठीक है, now let us see another concept which is conservation of momentum. Momentum क्या होता है? M into V, mass into velocity. Conservation of momentum कहता है when two or more bodies, bodies act upon one another, their total momentum remains constant or conserved provided no external forces are acting. जैसे कि अगर हम एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, there is one body of mass m1 और ये बॉडी मूव कर रही है वेलोसिटी u1 से, and again there is one body of mass m2, ये मूव कर रही है u2 से। ठीक है, अगर इनका इनिशियल मोमेंटम कितना है total, m one u one plus m two u two. अब अगर हम कहते हैं कि ये दोनों बॉडी कोलाइड कर गई, एक कोलिजन हुआ इन दोनों का, और after collision they goes like that. M one अब मूव करने लग गई वेलोसिटी we one से और एम टू मूव करने लग गई वेलोसिटी we to से। तो हम कहेंगे that M one U one जो इनिशियल मोमेंटम था that is equals to final momentum. So this is the initial momentum. Momentum को हम पी से डिनोट करते हैं और ये क्या है, फाइनल मोमेंटम। और यही फॉर यही जो इक्वेशन है, यही जो कंसेप्ट है वो कहलाता है conservation of momentum. Clear? So now we will solve some of the questions given in NCERT book. Solved examples ही कर रहे हैं अभी क्योंकि हम थ्योरी पढ़ रहे हैं पूरा। So now let us solve the solved examples. So basically तीन एग्जाम्पल्स हैं एनसीईआरटी बुक्स में और ये हैं पेज नंबर 124, 125 एंड 126 पे। इन तीनों एग्जाम्पल्स को हम देखेंगे कैसे सॉल्व करते हैं और ये तीनों एग्जाम्पल्स आपके बेसिकली बेस्ड हैं थर्ड लॉ ऑफ मोशन या फिर कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के ऊपर। पहला क्वेश्चन क्या है, example 9.6, A bullet of mass 20 gram is horizontally fired with a velocity 150 meter per second from a pistol of mass 2 kg. So अगर ये हमें गिवन क्या है कि एक पिस्टल है, इससे एक बुलेट को फायर किया गया है, ठीक है। सो इनिशियली देखो जब रेस्ट पे थे, इनिशियली एट रेस्ट कुछ इस तरह से दिख रहा था। So initially at rest the momentum is M one U one plus M two U two. अब देखो इनिशियली जब रेस्ट पे है तो यू कितना है दोनों केस में, zero. So initial momentum is zero और zero K G metre per second. So let us say it is P one initial momentum. अब जब पिस्टल से बुलेट को फायर कर दिया गया तो क्या हुआ, बुलेट जब फायर कर दी गई तो बुलेट की जो वेलोसिटी है वो कितनी है, 150 मीटर पर सेकेंड। और हमें इसकी velocity, recoil velocity find out करनी है, let us say it is V. So after the firing of bullet momentum कितना आ जाएगा, let us say it is P two. So M one V one plus M two V two. Mass of pistol is two K G, so let us say it is two V और इसको हम वी मान रहे हैं, plus mass of bullet is 20 gram, that is 0.02 K G into 150।
So it will come out to be two v plus three. ठीक है। Now according to the conservation of momentum, आपको इन क्वेश्चंस को जब सॉल्व करोगे तो आपको लिखना पड़ेगा। So according to the principle of conservation of momentum, P1 should be equals to P2, और we can say that 2v plus 3 is equals to 0 और v is equals to minus one point five meter per second. अब ये माइनस का साइन क्या शो कर रहा है कि जो वेलोसिटी है it is in the opposite direction. ठीक है, आप देख सकते हो अगर बुलेट इस, बुलेट इस डायरेक्शन में गई है तो वेलोसिटी, रिकॉइल वेलोसिटी जो है पिस्टल की वो अपोजिट डायरेक्शन में। So it is just showing the direction. तो आंसर है इसका minus one point five metre per second. तो इस तरह से आप इन कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम के क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। Now we will see example 9.7। A girl of mass 40 kg jumps with a horizontal velocity of 5 meter per second onto a stationary cart with frictionless wheels. So देखते हैं इनिशियल मोमेंटम कितना है। गर्ल का वेट कितना है 40, उसकी स्पीड कितनी है 5, प्लस कार्ट का वेट कितना है 3 के जी, बट कार्ट अभी स्टेशनरी तो उसकी वेलोसिटी कितनी होगी 0। So initial momentum is 20 K G metre per second. ठीक है, अब इसमें कहा गया है कि ये गर्ल जो है वो कार्ट के ऊपर कूदी है, कार्ट के ऊपर चली गई है। So what is her velocity as the cart starts moving. So final momentum कितना हो जाएगा, दैट इज 40 प्लस 3, दोनों का combined weight into v, that is equals to 43 v. Now according to conservation of momentum, this initial momentum which is 200 should be equals to final momentum which is 43 v. So v is equals to 200 divided by 43. अगर आप इसको डिवाइड करोगे तो आंसर आपको मिलेगा 4.65 metre per second. So this is the answer. ये आंसर है एग्जाम्पल 9.7 का। ठीक है, now we will see the last question of this particular video which is the example 9.8 of NCERT page number 126.
तो इस क्वेश्चन को करने के लिए हम साथ-साथ इसमें जो वेरिएबल्स यूज़ होंगे उनको लिखते चलते हैं। Two hockey players of opposite teams while trying to hit a hockey ball on the ground collide and immediately become entangled. One has a mass of 60 kg, यानी एक, एक हॉकी प्लेयर का जो मास था वो था 60 kg and was moving with a velocity of 5 meter per second. Let us say ये इस डायरेक्शन मूव कर रहा था 5 मीटर पर सेकेंड की डायरेक्शन से, while the other has a mass of 55 kg. दूसरे हॉकी प्लेयर का जो मास है वो है 55 kg and was moving faster with a velocity of 6 meter per second towards the first player, यानी वो इससे अपोजिट डायरेक्शन मूव कर रहा है यहाँ पे with velocity of 6 meter per second. अब अगर हम इस डायरेक्शन को पॉजिटिव ले रहे हैं तो इसको हम नेगेटिव ले लेंगे, यानी ये माइनस सिक्स हम मान के चल लेंगे, ठीक है। Now question is in which direction and with what velocity will they move after they become entangled. So पहले इनिशियल मोमेंटम निकाल लेते हैं, कितना आएगा, 60 into five plus fifty five into minus six, ठीक है। So this will come out to be minus thirty K G metre per second. Clear. So this is the initial momentum. और इसमें कहा गया कि after collision they entangle together, यानी दोनों इकट्ठे जुड़ गए, ऐसे कह लो। तो दोनों का कंबाइंड मास कितना हो गया, 60 plus 55 that is equals to 115 K G. अब हमें बताना है कि इनकी वेलोसिटी कितनी है और ये कितने से मूव और किस डायरेक्शन मूव करेंगे। So the final momentum will be, let us say the velocity with they move is v. So the final momentum कितना हो जाएगा, 115 v. Now by the concept of conservation of momentum this two should be equal, ये दोनों बराबर होंगे, यानी minus thirty is equals to hundred and fifteen v और v is equals to minus zero point two six metre per second. अब देखो माइनस साइन है, इससे हमें पता लग रही है डायरेक्शन। हमने माइनस डायरेक्शन कहाँ पे ली थी, राइट टू लेफ्ट की तरफ, यानी इस डायरेक्शन में मूव करेगा right to left with the velocity of 0.26 metre per second. So this is the answer of this particular question. थोड़ा अगर आप फिगर्स बना लोगे तो उससे इन क्वेश्चंस को करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। सो स्टूडेंट्स, मैंने इस वीडियो में जो कि एक कंबाइंड वीडियो था, इसमें मैंने पूरा चैप्टर आपको एक्सप्लेन किया है, which is chapter number 9 force and laws of motion. हमने सारे एनसीईआरटी के सारे एग्जाम्पल्स को सॉल्व किया है और साथ-साथ सारे कंसेप्ट्स को स्टडी किया है। इसके नेक्स्ट वीडियो से मैं इसके अनसॉल्व एग्जाम्पल्स को सॉल्व करूंगा, अनसॉल्व एक्सरसाइजेज जो है एनसीईआरटी बुक की, उनके हम सॉल्यूशंस देखेंगे क्या होंगे। सो, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस की अपडेट साथ-साथ मिलती रहे। So keep watching my channel. Thank you.